Hello my dear students, welcome to all of you in virtual classes, online classes. स्वागत है आपका ऑनलाइन क्लास में। मैं Indra Bhan प्रवक्ता Bayalasi Inter College Jalalpur Jaunpur. Dear students, अभी तक हम लोग प्रोज के फर्स्ट लेसन को पढ़े हैं। आपको सिलेबस में हम बताए थे कि टोटल पेपर हमारा दो पार्ट्स में डिवाइड है, जिसमें से पार्ट ए आपका prose, poetry, short story, drama और फिगर ऑफ स्पीच से रिलेटेड है। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ हम पार्ट ए या सेक्शन ए की बात कर रहे हैं। इसमें प्रोज को हम पढ़ाए हैं, प्रोज का फर्स्ट लेसन कंप्लीट हो गया है। तो इससे आपको सिक्सटीन मार्क्स कवर करता है। Sixteen marks is divided into three parts. First parts related to your explanation आठ नंबर का होगा। सेकंड पार्ट आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होगा चार नंबर का। और आपका वोकेबुलरी शब्दकोश से रिलेटेड है, फिल इन द ब्लैंक्स करके आएगा। इसी को यहाँ आपके लिए जो एग्ज़ाम में पैटर्न दिया जाएगा, फिल इन द ब्लैंक्स, खाली स्थान दिया गया होगा, कोई सेंटेंस रहेगा और उस सेंटेंस में कौन सा वर्ड्स भरना है, कौन सा वोकैब भरना है, वो आपके प्रोज के पैसेज पे डिपेंड करेगा। आप बार बार पैसेज पढ़े रहेंगे, कोई एक लाइन दे देगा, बीच का एक वर्ड गायब करेगा और आपको वो एग्जैक्ट वर्ड भरना होता है। इसका एग्जाम्पल हम आपको आगे बताएंगे। आइए हम इसमें चर्चा करते हैं एक्सप्लेनेशन के बारे में। एक्सप्लेनेशन मीन्स व्याख्या होता है। अब आपको व्याख्या करने के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए आपके एग्जाम में पैसेजेस दिए जाएंगे। पैसेज कम से कम दो होता है, जिसमें से एक करना होता है। अब आप जब हल करना शुरू करेंगे तो जो पैसेज आपको करना है उस पैसेज का शुरू का शब्द ऐसे बना लेंगे, लिख लेंगे, फिर डॉट डॉट करके ऐसे बीच का वर्ड सब हम छोड़ देते हैं और लास्ट के वर्ड को लिख देते हैं। इससे क्लियर रहेगा कि आपने कौन सा पैसेज किया और एग्जामिनर को भी सुविधा रहेगी चेक करने में। इस तरह ये पैसेज क्लियर हो गया, इंडिकेट कर दिया आप। फिर हम आगे हम स्टेप शुरू करेंगे। एक्सप्लेनेशन में मेनली तीन स्टेप होते हैं, रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन होता है। यह आपके लिए नया लग रहा होगा चूँकि इंग्लिश में हाई स्कूल में नहीं था, लेकिन हिंदी लैंग्वेज में रहा होगा। आपने देखा होगा कि हिंदी का कोई भी पैसेज हो, चाहे वो गद्य का हो चाहे पद्य का हो, आप संदर्भ किए होंगे, वही सेम चीज़ें आपको यहाँ रेफरेंस में दिखानी होती हैं। संदर्भ का मतलब दिया गया पैसेज किस पार्ट से लिया गया है या इसके लेखक कौन है। हिंदी में तो आप बहुत पढ़े होंगे, इंग्लिश में भी थोड़ा सा टेक्निकलिटीज आपको समझना है। दिया गया जो पैसेज होता है, हम उसको जब रेफरेंस बनाएंगे तो हम पैसेज डायरेक्ट लिख भी सकते हैं या वह पैसेज कहीं न कहीं एक से अधिक लाइन का समूह होता है, इसलिए हम this line से भी शुरू कर सकते हैं। बस दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, this passage से भी शुरू कर सकते हैं, these line से भी शुरू कर सकते हैं। बस केयर क्या करना है, ध्यान क्या देना है, यह जो सेंटेंस होगा, सेंटेंस आपका हमेशा पैसिव वॉइस में होगा। ये आपको ध्यान रखना है कि इसके बाद जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो मेन वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म आएगा, तो सेंटेंस हमेशा पैसिव वॉइस में होगा। और जब हम this passage का प्रयोग करेंगे और यहाँ पर दिस का जब प्रयोग करते हैं तो पैसेज में यस नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये सिंगुलर नंबर है, दिस भी सिंगुलर नंबर है, तो यहाँ पर आपका इज आएगा, आर नहीं आएगा। इसी तरह this passage अगर हम परफेक्ट टेंस में जब हम पैसिव वॉइस में बदलेंगे तो have been ना आकर के हैज़ बीन आएगा। तो आप इसमें से कोई भी एक स्पेसिमेन ले सकते हैं। इसी तरह अगर आप पैसेज के स्थान पर लाइंस लिखते हैं, अगर लाइंस लिखते हैं तो यहाँ पर दिस नहीं होगा बल्कि दीज होगा। लाइंस प्लूरल है तो these plural रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब भी हम इज नहीं लगा करके आर लगाएंगे, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। सेम इसी तरह यहाँ भी हम परफेक्ट टेंस में जब बनाएंगे तो हैज बीन ना हो करके have been होगा। यही आपको ध्यान रखना है कि आर या have been plural subject के साथ होगा, जब यस लगा होगा तो यहाँ पर दीज होगा, जब पैसेज लिखेंगे तो दिस होगा, और जब पैसेज लिखेंगे दिस होगा तो इज या हैज बीन होगा। ये आपको यहाँ शुरू में ख्याल रखना है। इसके बाद आपको चाहे जो भी लाइन लेंगे, this passage is taken या this passage has been taken या these lines are taken या these lines have been taken, कोई भी आप नियम आप चयन कर सकते हैं, चाहे जो भी, लेकिन जानते रहिए, एरर ना हो। टेकन फ्रॉम द लेसन, आगे सेम रहेगा आपका, टेकन फ्रॉम द लेसन. ये यहाँ तक आपको सभी, चाहे जिस पैसेज का चाहे जिस पार्ट का पैसेज आता है आपको लिखना है, लेकिन फ्रॉम द लेसन के बाद आप सिंगल इन्वर्टेड कामा का प्रयोग करेंगे और सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर पाठ का नाम लिखेंगे। पाठ का नाम जो लिखते हैं उसमें हर वर्ड्स, कोई भी सेंटेंस होता है पहला वर्ड्स हमेशा कैपिटल में होता ही है, तो पाठ के नाम का प्रत्येक जो शब्द होगा उसका पहला अक्षर कैपिटल लेटर में होगा, लेकिन बीच में कुछ प्रीपोजिशन आते हैं या कंजंक्शन आते हैं या फिर आर्टिकल आते हैं। क्या क्या? प्रीपोजिशन, कंजंक्शन, आर्टिकल। अगर बीच में आया, जैसे देखिए यहाँ विथ आया है, ये प्रीपोजिशन आपका है या आर्टिकल है ए, तो इनको हम स्मॉल लेटर में लिखेंगे। बाकी पाठ का जो भी शब्द होगा उसका प्रत्येक पहला अक्षर कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा। इस चीज़ को आप विशेष ध्यान दीजिएगा, सभी शब्द के पहले अक्षर कैपिटल लेटर में होंगे, केवल प्रीपोजिशन, कंजंक्शन और आर्टिकल को छोड़ करके, और वह प्रीपोजिशन, कंजंक्शन, आर्टिकल जब बीच में आया हो तब। इसके बाद हम रिटर्न को भी जो कहते हो सभी हम रेफरेंस में लिख सकते हैं। रिटर्न बाय, अब जरूरी नहीं है कि हर पार्ट हर पैसेज का राइटर यही हो, यहाँ भी हम दिए गए पैसेज के अनुसार राइटर चेंज करेंगे। ठीक, विलियम सी डगलस जो पार्ट में पढ़, जो पैसेज का एग्जांपल दे रहा हूँ, अभी जो पार्ट पढ़ाया उसके बारे में यहाँ पर विलियम सी डगलस थे, इसलिए यहाँ पर हम विलियम सी डगलस लिख दिए। आपको ये हमेशा क्या रखना है, पाठ का नाम और राइटर का नाम पेन चेंज करके के लिखेंगे, इससे थोड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है और एग्जामिनर को चेक करने में आसानी रहती है। ठीक, ये आपको ध्यान रखना है कि दिस के साथ जो है पैसेज आएगा और दीज के साथ लाइंस आएगी। जब लाइंस आएगा तो आर या have been होगा और पैसेज आएगा तो इज या हैज़ बीन होगा। ऐसा नहीं है कि दीज पैसेज लिख देंगे तब भी सही, दीज पैसेज नहीं, दीज लाइंस लिखेंगे या दीज पैसेज लिखेंगे। आइए अब आपको नेक्स्ट स्टेप बताते हैं कॉन्टेक्स्ट के बारे में। कॉन्टेक्स्ट जिनको आप हिंदी में प्रसंग पढ़े होंगे, जो हिंदी भाषा में प्रसंग के रूप में आप पढ़ते हैं वही आपका इंग्लिश में कॉन्टेक्स्ट होता है। प्रसंग में क्या होता है, दिए गए पैसेज में कौन सी बात आपको बताई जा रही है, एक या दो लाइन में बताना होता है।
पूरी व्याख्या आपको करना है एक्सप्लेनेशन में, लेकिन उस पूरे पैसेज में मूल बात क्या पता चल रही है, मैक्सिमम टू और थ्री लाइंस, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपको बताना होता है किससे क्या पता चला। देखिए जैसे अब शुरुआत आपको क्या करना है भाई, दिया गया जो पैसेज होगा आप शुरू में लिख सकते हैं इन this passage या इन these lines, और जो बताने वाला है वो प्राय राइटर होगा, या राइटर के लिए आप क्या लिख सकते हैं, ऑथर भी लिख सकते हैं। The writer या the author describes, क्या डिस्क्राइब करता है। इससे पहला पैसेज हमने इसमें लिख किया है, पहले पार्ट का पहला passage he I had left for New Delhi. आपके पास किताब होगा, आप मिलाइएगा। लास्ट में वॉक the platform है, उसमें राइटर ने, आपने देखा है कि राइटर वहाँ जब अमेरिका से न्यू दिल्ली आया है तो वहाँ से हिमालय के लिए रवानगी करता है और क्या-क्या देखता है वही चीज़ें बताता है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि इन these lines या in this passage the writer describes about his journey, about his journey. Dear students, ये ज़रूरी नहीं है कि सबका कॉन्टेक्स्ट मैच ही करे। आप दिए गए पैसेज को बार-बार पढ़ेंगे, प्रायः शुरुआत के लाइन से ही कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है कि आगे के लाइन में क्या, किसके बारे में चर्चा होगी। तो इस तरह हमारा ये कॉन्टेक्स्ट क्लियर हो गया। अब हम आपको नेक्स्ट स्टेप एक्सप्लेनेशन के बारे में बताते हैं। एक्सप्लेनेशन भी आप हिंदी में व्याख्या के रूप में पढ़े होंगे, जिनको आप हिंदी में व्याख्या पढ़ते थे या व्याख्या करते थे, वही इंग्लिश में आपका एक्सप्लेनेशन है। एक्सप्लेनेशन में आपको अभी-अभी जो कॉन्टेक्स्ट में बताया मूल बात, उसको आपको डिटेल में बतानी है। राइटर ने, अ, क्या उस पैसेज में पूरी घटना बताया है या फिर कहाँ से आया है, आपको पता है कहीं न कहीं से पूरी कहानी, तो आप उसको जोड़ के बता सकते हैं। तो आप इसमें भी शुरू करेंगे इन this passage, या ये और नहीं लिखना है, ये मैं बार-बार आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ, इसमें से कोई या तो ये पार्ट लिखेंगे या तो ये पार्ट, इसी तरह इसमें भी इन this passage लिखेंगे या इन these lines लिखेंगे। The writer says, writer says. एक चीज़ और अभी आपको बता देते हैं, यहाँ देखिए राइटर सेज, यहाँ डिस्क्राइब्स, ये डिस्क्राइब्स और सेज में यस लगा है, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट है।
हमेशा आपको जो एक्सप्लेनेशन करना है, जो रेफरेंस देना है, उसका जो टेंस होता है वो हमेशा आप प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में करेंगे, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस, इसलिए कि राइटर भले चाहे जब गया है लेकिन आप वर्तमान समय में उसको लिख रहे होते हैं, इसलिए जो एक्सप्लेनेशन और रेफरेंस का टेंस है तो प्रेजेंट इंडिफिनिट ही होना चाहिए, इसको आप क्या ख्याल करेंगे। इसी तरह इसीलिए यहाँ पर the writer says that, अब आप आगे बता सकते हैं the writer says that. आप क्या बताया है कि he had started his journey from New Delhi to Himalaya, तो अब उसी चीज़ को आप लिख बता सकते हैं कि left New Delhi for the Himalayas, Himalayas means Himalayas. ऐसे ही आगे आप उसमें जोड़ सकते हैं when writer came from America, first of all Delhi, then he started his journey. Dear students, इसी तरह आप उस पैसेज में जो भी बातें बताई गई है आप अपने शब्दों में अपने टेंस के अनुसार छोटे-छोटे वाक्यों में आप लिखने की कोशिश करेंगे। आप लिख करके हमको एग्जाम्पल के रूप में प्रस्तुत करेंगे, हम उसमें कुछ करेक्शन आपको बता सकते हैं। यहाँ पर पूरा हम नहीं बता रहे हैं, सिर्फ आपको tips बता रहे हैं। अब इसी आधार पे आपको एक्सप्लेनेशन करना है और आपका अपना माइंड मेकअप करना है कि क्या-क्या टेक्निकलीज है, कौन-कौन सी बातें हमको ख्याल रखनी है। प्रायः जब स्टूडेंट का रेफरेंस सही होता है, रेफरेंस का स्ट्रक्चर सही होता है, तो ये मान लिया जाता है स्टूडेंट काफ़ी हद तक आगे सही सिस्टमेटिक स्ट्रेटजी बनाया है। इसलिए ये टेक्निकलीज आपको ध्यान में रखना है। ध्यान में रख के आप इसको एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे तो धीरे-धीरे आपको सब समझ में आ जाएगा। ठीक है। अच्छा।